हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल puri study में। तो दोस्तों आज के इस Video में Gk और Gs के 25 इंपॉर्टेंट सवाल और उसके जवाब को देखने वाले हैं। सवाल बिल्कुल बेसिक है बट इंपॉर्टेंट है, जो एसएससी, रेलवे, बैंक, पुलिस और स्टेट पुलिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस चैनल के माध्यम से पर डे आपको तीन सेट पेपर कराया जाता है, जिसमें Gk, Gs और करंट अफेयर्स का प्रश्न कराया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, शब्द एग्रीकल्चर शॉट का उपयोग किस खेल में कभी-कभी देखने को मिलता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि शब्द एग्रीकल्चर शॉट का उपयोग किस खेल में कभी-कभी जो है देखने को मिलता है। तो इसका राइट आंसर क्रिकेट हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। और बात करें कि क्रिकेट की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई, तो इंग्लैंड में हुई। और बात करते हैं कि पहला टेस्ट मैच कब खेला गया, तो पहला टेस्ट मैच पंद्रह मार्च, पहला टेस्ट मैच जो है पंद्रह मार्च अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी को इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया। तो याद रखिएगा पहला टेस्ट मैच पंद्रह मार्च अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी को इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा तेल उत्पादन क्षेत्र नहीं है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि निम्नलिखित में जो है कौन सा तेल उत्पादन क्षेत्र नहीं है। तो इसका राइट आंसर जामनगर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। जामनगर में जो है तेल का शोधन होता है केवल, और डिगबोई, बॉम्बे हाई और अकलेश्वर में जो है तेल का उत्पादन होता है। तो याद रखिएगा। और एक बात, तेल उत्पादन को जो है काली क्रांति के नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा काली क्रांति के नाम से जाना जाता है, तेल को जो है काली क्रांति के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के परिणाम स्वरूप क्या होता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि ग्लोबल वार्मिंग के परिणाम स्वरूप जो है क्या होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समुद्र के स्तर में वृद्धि, फसल पैटर्न में परिवर्तन, तटरेखा में परिवर्तन, यानी उपरोक्त सभी हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। और एक बात, ग्लोबल वार्मिंग के परिणाम स्वरूप जो है तापमान में भी वृद्धि हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नूकर में लाल गेंद की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि स्नूकर में जो है लाल गेंद की संख्या कितनी होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। और कुल गेंद की बात करें दोस्तों तो कुल गेंद कुल गेंद जो है बाईस हो जाती है। कुल गेंद की बात करें तो कुल गेंद बाईस हो जाती है और लाल गेंद की बात करें तो लाल गेंद की संख्या फिफ्टीन हो जाती है दोस्तों। यानी स्नूकर में जो है कुल गेंदों की संख्या बाईस और लाल गेंदों की संख्या पंद्रह हो जाती है। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बीज नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि राष्ट्रीय बीज नीति जो है किस वर्ष घोषित की गई थी। तो इसका राइट आंसर दो हज़ार दो हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साल्टलेक स्टेडियम का दूसरा नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि साल्टलेक स्टेडियम का जो है दूसरा नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा युवा भारती स्टेडियम, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। युवा भारती स्टेडियम की बात करें दोस्तों तो ये कोलकाता में स्थित है, तो याद रखिएगा। और बात करें कि सबसे पुराना कौन सा स्टेडियम है, तो सबसे पुराना जो है ईडन गार्डन है दोस्तों, याद रखिएगा। और वर्तमान में जो है क्षेत्रफल की दृष्टि में दूसरा सबसे बड़ा है दोस्तों ईडन गार्डन, तो याद रखिएगा। और पहला स्थान पर जो है मोटेरा स्टेडियम है जो गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल राजा ने पदशाह गाजी की उपाधि धारण की? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि किस मुगल राजा ने पदशाह गाजी की उपाधि धारण की। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा जहांगीर, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े धोने के दौरान हम नील का उपयोग क्यों करते हैं? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि कपड़े धोने के दौरान जो है हम नील का उपयोग क्यों करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बेहतर रंग रोगन संयोजन के लिए, बेहतर रंग रोगन संयोजन के लिए, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंती दुर्गा या दंती वर्मन के नाम से किस राजवंश का संस्थापक था? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि दंती दुर्गा जो है किस राजवंश का संस्थापक था। तो इसका राइट आंसर राष्ट्रकूट हो जाएगा दोस्तों। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दोस्तों कौन? दंती दुर्गा या दंती वर्मन, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत वर्णमाला में अक्षरों की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि संस्कृत वर्णमाला में जो है अक्षरों की संख्या जो है कितनी होती है। तो इसका राइट आंसर चौवन हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। हिंदी या संस्कृत में जो है वर्णमाला की संख्या चौवन होती है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्री डी फिल्मों में फिल्मों को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि थ्री डी फिल्मों को देखने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्रुवी ध्रुवीकृत लेंस का। ध्रुवीकृत लेंस का जो है थ्री डी फिल्मों को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए सुटेबल बॉय निम्नलिखित में किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि ये सुटेबल बॉय जो है किसकी द्वारा लिखी गई थी। तो इसका राइट आंसर विक्रम सेठ हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्णांधता व्यक्ति क्या नहीं देख सकता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि एक वर्णांधता व्यक्ति जो है क्या नहीं देख सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निश्चित रंग के बीच में अंतर जो है देखने में सक्षम नहीं होता है दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और बात करें कि वो रंग कौन सा है, तो वो रंग जो है लाल, एक है लाल और दूसरा है हरा। तो याद रखिएगा एक लाल है और दूसरा हरा है, जो वर्णता व्यक्ति जो है देखने में सक्षम नहीं होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति राष्ट्रपति चुनाव में कोई विवाद होता है तो निम्नलिखित में किसे संदर्भित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि यदि राष्ट्रपति चुनाव में कोई विवाद होता है तो उसे निम्नलिखित में किसे संदर्भित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच किस देश और किस वर्ष खेला था? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि भारत ने पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच जो है किस देश और किस वर्ष खेला था? तो इसका राइट आंसर इंग्लैंड हो जाएगा दोस्तों, इंग्लैंड 1975 इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध परंपराओं के अनुसार बुद्ध के सारथी कौन थे? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि बौद्ध परंपराओं के अनुसार जो है बुद्ध के सारथी कौन थे? तो इसका राइट आंसर चन्ना हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और बात करें कि बुद्ध का जन्म कब हुआ था, तो पाँच सौ पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था दोस्तों, लुम्बिनी में हुआ था जो नेपाल में पड़ता है। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक बोर्ड का काले रंग में ही क्यों दिखाई देता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि ब्लैक बोर्ड जो है काले रंग में ही क्यों दिखाई देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह सभी रंगों को अवशोषित करता है दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का सबसे गहरा बिंदु मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि पृथ्वी का सबसे गहरा बिंदु जो है मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रशांत महासागर, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और प्रशांत महासागर की आकार की बात करें दोस्तों तो प्रशांत महासागर का आकार जो है गोलाकार है। और बात करें हिंद महासागर की तो हिंद महासागर की आकार जो है त्रिभुजाकार है। और बात करें अटलांटिक महासागर की तो अटलांटिक महासागर का आकार जो है एस के आकार का है दोस्तों, इंग्लिश के एस के आकार का है। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड्री स्ट्रॉम किस दिग्गज क्रिकेट की आत्मकथा है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि सैंड्री स्ट्रॉम जो है किस दिग्गज क्रिकेट की क्रिकेटर की आत्मकथा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संदीप पाटिल, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। संदीप पाटिल का जो है सैंडी स्ट्रॉम जो है आत्मकथा है दोस्तों, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंडरी स्ट्रॉम संदीप पाटिल की आत्मकथा किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि सैंडरी स्ट्रॉम जो है संदीप पाटिल की आत्मकथा किसके द्वारा लिखा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुनील गावस्कर, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा गोल कब प्रकाशित किया गया? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा जो है गोल कब प्रकाशित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। याद रखिएगा। और मेजर जो है, मेजर इसलिए इनके नाम में लगाया जाता है क्योंकि ये पहले मेजर थे दोस्तों, सेना में मेजर थे, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है दोस्तों, जिन्हें हॉकी का जादूगर जा-, कहा जाता है। और बात करें कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म यूपी के इलाहाबाद में हुआ था दोस्तों, यानी उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल और हरा मिला होने पर कौन सा रंग बनता है? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि लाल और हरे रंग को मिला दिया जाए तो कौन सा रंग बनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीला, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नस कार्ल कार्लसन किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि मैग्नस कार्लसन जो है किस खेल के खिलाड़ी हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चेस, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि मुगल साम्राज्य का जो है अंतिम शासक जो है कौन था? तो इसका राइट आंसर बहादुर शाह द्वितीय हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्यवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर बताइएगा कि सूर्यवंश का संस्थापक जो है कौन था? तो इसका राइट आंसर शेरशाह सूरी हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर पी राइट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है, इसको आपको कमेंट में बताना है दोस्तों, कमेंट में बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा, इसको कमेंट में राइट आंसर बताना है दोस्तों। तो आज का वीडियो समाप्त हुआ दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद।